सो हे गाइस, स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल mrdkay में। आज हम बात करेंगे Suzlon Energy को लेकर। Suzlon Energy के अंदर दूसरे दिन भी धमाकेदार तेजी हमें देखने को मिली है। पाँच परसेंट का अपर सर्किट स्टॉक में आज फिर से लग चुका है, जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। अपने बावन वीक के आसपास पहुंचा हुआ, बावन वीक हाई इसका क्या है, लगभग बीस रुपये अस्सी पैसे के आसपास का है। तो स्टॉक पहुंचा हुआ है बीस पैंतालीस, यानी कि कल के दिन स्टॉक एक फ्रेश बावन वीक हाई क्रिएट करते हुए नजर आएगा। और यहाँ से जो हमारा फर्स्ट टारगेट था वह ट्वेंटी टू रुपये का। यहाँ से आप लोग देख सकते हो स्टॉक जो हमें नॉन स्टॉप भागे जा रहा है। और कल शाम को एक अपडेट आई थी, उस एक अपडेट के चलते अब इसमें आने वाले टाइम में और भी ज़बरदस्त रैली बनेगी, क्योंकि बायर्स यहाँ पर बहुत ज़्यादा हावी है। यहाँ पर देख सकते हो अभी सोलह करोड़ सत्तर लाख के करीब स्टॉक में वॉल्यूम आई है, ठीक है। ज़बरदस्त वॉल्यूम चलते जो शेयर है वो बीस पैंतालीस पर पहुंचा हुआ है। एएसएम की मैं बात करूँ तो स्टॉक आपको एएसएम के फर्स्ट स्टेज में काफ़ी टाइम से एक्टिव देखने को मिला, जो कि पाँच जुलाई को हुआ था, अब तक वहीं पर है। तो चलिए भी जो अपडेट है ये वो देखते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अभी कल के दिन ये अपडेट आई थी नौ अगस्त को रात दस बजे के करीब। आप लोग देखोगे ये आर्टिकल भी हमें देखने को मिला है, Suzlon to raise rate two hundred crore. जी हाँ, दो हज़ार दो, टू थाउजेंड करोड़, सॉरी, तो दो हज़ार करोड़ जो है कंपनी फंड रेज करेगी विया क्यूआईपी, यानी क्यूआईपी के जरिए। और जिसका फ्लोर प्राइस जो रखा गया है वो ओपन हो चुका था भाई कल के दिन ही, ठीक है, कल के दिन ओपन हुआ, जिसका फ्लोर प्राइस क्या है लगभग अट्ठारह रुपये चवालीस पैसे। और स्टॉक कहाँ पर है अभी के टाइम लगभग साढ़े बीस के आसपास, यानी कि जो ये, अ, कल के दिन ओपन हुआ जब ये वो लगभग उन्नीस पैंतालीस के भाव पर था, तो ये जो ओपन हुआ है वो पाँच परसेंट के डिस्काउंट प्राइस पर हमें देखने को मिला है। जी हाँ, ये जो ओपन हुआ है वो पाँच परसेंट के डिस्काउंट पर हमें ओपन होते हुए नजर आए हैं। और इस इशू के चलते आप लोग देखोगे ज़बरदस्त रैली स्टॉक में बनी हुई है। और यहाँ से एक नेगेटिव पॉइंट क्या है कि क्यूआईपी के अंदर जो कंपनी के प्रमोटर्स हैं वो अपने शेयर सेल करेंगे, ठीक है, सेल करेंगे तो सेल करेंगे बीस, अ, दो हज़ार करोड़ रुपए के शेयर, तो उससे क्या होगा कि इनकी होल्डिंग कम होगी अगले क्वार्टर के दौरान जो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स आएंगे ना, वहाँ पर एफआई की होल्डिंग हमें इंक्रीज होते हुए नजर आए, क्योंकि एफआई वाले खरीदेंगे यहाँ पर क्यूआईपी में, और जहाँ पर, अ, प्रमोटर्स वो अपनी होल्डिंग डिक्रीज करते हुए नजर आएंगे, तो उन सबको लेकर एक नेगेटिव इफेक्ट स्टॉक के ऊपर आ सकता है। लेकिन घबराना नहीं है, ठीक है, क्यों? क्योंकि फ्यूचर में कंपनी आपको जो अभी बाय बैक लेकर आते हुए नजर आ सकती है। अगर कंपनी अब शेयर बेच रही है ना, तो फ्यूचर में ये 99% आप लोग देखोगे बाय बैक लेकर आएगी। बारह सौ तिरानवे करोड़ के आसपास कंपनी के ऊपर डेप्ट है, ये 2000 करोड़ का जो फंड रेज करेगी, ठीक है, क्यूआईपी के जरिए। इससे क्या होगा कि कंपनी अपना जो डेप्ट है एक तो वो पे करेगी, क्लियर बोल रखा है। सेकेंडली आप लोग देखोगे जहां पर डेट के रिगार्डिंग कंपनी को इंटरेस्ट वगैरह पे करना पड़ता है हर क्वार्टर के दौरान, वो इंटरेस्ट एक तो नहीं देना पड़ेगा अब तो आगे से, ठीक है। यानी वहाँ पर जो जितना भी पैसा बनेगा ना वो कंपनी के अंदर ही आएगा। और यहाँ से कंपनी के पास अगर अच्छा पैसा होगा तो फ्यूचर में प्रमोटर्स बाय बैक लेकर आ सकते हैं। तो यही खबर है, इसी के चलते आप लोग देखोगे फंड की आवश्यकता है कंपनी को हाल फिलहाल, और उसके लिए यही सबसे बड़ा जरिया था। पीछे कंपनी ने right issue के जरिए फंड रेज किया 1200 करोड़, अब 2000 करोड़, तो टोटल 3200 करोड़ कंपनी ने फंड रेज किया और अपना जो डेप्ट है ना वो क्लियर करते हुए नजर आएगी। और पीछे कंपनी को 47.6 मेगावाट का एक और प्रोजेक्ट भी मिला था केपी ग्रुप से, जो कि गुजरात के अंदर है। तो ये खबरें आती हुई नजर आई है अभी सुजलॉन की रिगार्डिंग, और यहाँ से शेयर के अंदर एक ज़बरदस्त रैली हमें बरकरार देखने को मिल रही है। और क्यूआईपी जो अभी ओपन हो चुका है, जो कि आपने देखा होगा परसों के दिन 8 तारीख को तो हमें यह पता चला कि शेयर होल्डर से अप्रूवल मिल चुका और कल ही के दिन क्यूआईपी को जो है ओपन कर दिया गया था। तो चलिए अब जानते हैं इसके आगे के क्या होंगे मोमेंट। तो जैसा कि यहाँ पर आप लोग देखोगे, जब स्टॉक में ये ब्रेकआउट हुआ तब आपको बोला था कि स्टॉक में एक अच्छी एंट्री का मौका है, 1760 का ऐसा लेके स्टॉक में एंट्री ले सकते हो। स्टॉक का जो हमारा फर्स्ट टारगेट था क्या, बीस रुपये पचपन पैसे, स्टॉक लगभग अपने उसी टारगेट के आसपास पहुंचा हुआ है। अगर ये लेवल ब्रेक होता है कल के दिन, फिर ये शेयर पहुंचेगा बाईस रुपये का जो हमारा सेकंड टारगेट है ना वो अचीव होते हुए नजर आएगा। तो यहाँ से स्टॉक में ज़बरदस्त रैली बरकरार है। अगर अभी के टाइम आपने स्टॉक को परचेज किया तो उन्नीस पैंतालीस का आपको जो है अभी स्टॉप लॉस लेके चलना चाहिए। जी हाँ, उन्नीस पैंतालीस का इसके अंदर एसएल है और ऊपर में टारगेट इसके रहेंगे 22 प्लस के। अगर 22 ब्रेक हुआ फिर नेक्स्ट टारगेट 26 के आसपास के। और बहुत सारे आपने देखा होगा अभी एक्सपर्ट्स से जिनके द्वारा बाईस रुपये के टारगेट, ठीक है, सेकेंडली आप लोग छब्बीस रुपये के टारगेट और थर्ड जो है अभी छत्तीस रुपये के टारगेट, इतने हैवी हैवी जो टारगेट्स है ना वो दिए गए हैं। बाईस रुपये के टारगेट आपने देखा होगा अभी आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ के द्वारा दिए गए हैं। और ये आई थिंक मैंने भी एक आर्टिकल देखा था वहाँ पर, और ये आर्टिकल भी हिंदुस्तान की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर है, वहाँ पर ये टारगेट दिए गए थे। तो ये टारगेट बड़े बड़े दिए जा रहे हैं, लेकिन सेफ्टी ज़रूरी है, इसलिए आपको स्टॉक के अंदर ऐसा लेके चलना चाहिए उन्नीस पैंतालीस का। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और यहाँ से स्टॉक में इन फ्यूचर में एक अच्छी ग्रोथ होगी। लॉन्ग टर्म विजन से अगर पैसा लगा रहे हो तो काफ़ी अच्छा है। And thank you for watching the video.